हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 8.1 का Question number 4। तो Question number 4 क्या कहता है, write each of the following as decimal. यहाँ पे ये हमारे Fractions दे रखे हैं, इनको हमें क्या करना है, Decimals में लिखना है। तो स्टार्ट करते हैं। ए वाला पार्ट हमारा क्या दे रखा है, फाइव अपॉन टेन। अब यहाँ पे अगर अपॉन में टेन दे रखा होता है तो हम क्या करते हैं, एक जीरो हटा के ऊपर से एक नंबर के बाद पॉइंट लगा देते हैं। तो यहाँ पे ये फाइव अपॉन टेन दे रखा है, यहाँ से ये जीरो हटाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, फाइव यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा। और डेसिमल से पहले अगर कुछ नहीं दे रखा होता तो हम जीरो लिख देते हैं। बी वाला पार्ट देख लेते हैं, यहाँ पे थ्री प्लस सेवन अपॉन टेन दे रखा है, तो ये थ्री को ऐसे ही लिख लेंगे सेवन अपॉन टेन, और सेवन अपॉन टेन हमारा क्या हो जाएगा, इसको अगर हम लिखना चाहें तो लिखेंगे थ्री प्लस, यहाँ से ये जीरो हटेगा, ऊपर एक डेसिमल आ जाएगा जीरो पॉइंट सेवन। अब यहाँ पे ये थ्री में अगर हम जीरो पॉइंट सेवन ऐड कर रहे हैं तो क्या आएगा हमारा थ्री पॉइंट सेवन। और ऐड किस तरह से करते हैं, यहाँ पे ये थ्री दे रखा है, थ्री को हम लिख सकते हैं थ्री पॉइंट जीरो और इसको हम ऐसे लिख देंगे जीरो पॉइंट सेवन, इनको ऐड कर लेंगे, जीरो और सेवन सेवन हो जाएगा, थ्री प्लस जीरो थ्री हो जाएगा, तो थ्री पॉइंट सेवन आ जाएगा। सी वाला पार्ट देख लेते हैं, तो यहाँ पे दे रखा है two hundred plus sixty plus five plus one upon ten. अब यहाँ पे हम इसको ऐसे लिख देंगे two hundred plus sixty plus five, पहले इसको देख लेते हैं, ये क्या हो जाएगा हमारा जीरो पॉइंट वन, क्योंकि यहाँ से एक जीरो हटेगा, वन के बाद डेसिमल लग जाएगा और डेसिमल से पहले हम जीरो लिखते हैं। अब हम पहले इन whole numbers को ऐड कर लेते हैं, तो 200 में 60 ऐड करेंगे 260 हो जाएगा, और 260 में अगर हम 5 ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 265 प्लस 0.1। सेम चीज़ जैसे यहाँ पे हमने ये जीरो बढ़ाया था तीन के आगे, 265.0 इसको भी लिख सकते हैं। यहाँ पे ये जीरो ये वन ऐड कर देंगे तो ये वन आ जाएगा, पॉइंट लग जाएगा और 265 आ जाएगा। डी वाला पार्ट देख लेते हैं, तो डी वाला क्या दे रखा है, 70 प्लस एट अपॉन टेन। वैसे ही करेंगे, यहाँ पे 70 लिखेंगे, ये हो जाएगा हमारा एक जीरो हटेगा तो एक नंबर के बाद डेसिमल लग जाएगा, नीचे जितने जीरो हटेंगे उतने ही नंबर के बाद डेसिमल लग जाएगा। तो यहाँ पे ये हो जाएगा 0.8। अब यहाँ पे ये 70 है, 70 को हम लिख सकते हैं 70.0, यहाँ पे 0 ये 8, तो ये 8 आ जाएगा और ये 70 आ जाएगा। अब हम ई वाला पार्ट देख लेते हैं, तो ई वाला दे रखा है 88 अपॉन टेन, तो यहाँ पे 88 अपॉन टेन। अब यहाँ पे नीचे एक जीरो दे रखा है, यानी एक नंबर के बाद डेसिमल लग जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा हमारा 8.8। एफ वाला पार्ट देख लेते हैं, तो यहाँ पे दे रखा है फोर टू बाई टेन, ये हमारा मिक्स्ड फ्रैक्शन दे रखा है। तो पहले मिक्स्ड फ्रैक्शन को हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन लिख लेते हैं। तो यहाँ पे ये फोर टू बाई टेन इसको लिख सकते हैं हम, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे और इसको ऐड कर देंगे, तो ये फोर्टी प्लस टू यानी फोर्टी टू अपॉन टेन आ जाएगा। अब यहाँ से एक जीरो हटाएंगे तो एक डेसिमल ऊपर लग जाएगा नंबर के बाद, तो ये आ जाएगा फोर पॉइंट टू। अब हम नेक्स्ट वाले पे आते हैं, तो ये क्या दे रखा है थ्री अपॉन टू, तो यहाँ पे हम जी वाला लिख लेते हैं थ्री अपॉन टू। अब एक चीज देखो, यहाँ पे नीचे टू दे रखा है और हम डेसिमल आराम से तब लगा पाते हैं जब नीचे टेन दे रखा होता है, लेकिन यहाँ पे हम नीचे टेन बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे टू है, टू में हम किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि ये टेन हो जाए, फाइव से। तो यहाँ पे हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन अपॉन टेन। अब यहाँ पे ये जीरो है, इस जीरो को हटाएंगे तो एक नंबर के बाद डेसिमल लग जाएगा, तो ये आ जाएगा वन पॉइंट फाइव। एच वाला पार्ट देख लेते हैं, तो एच वाला क्या दे रखा है टू अपॉन फाइव। अब यहाँ पे नीचे फाइव दे रखा है, इसको अगर हमें टेन बनाना है तो हम क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फाइव टू ज़ा टेन। अब यहाँ पे अगर नीचे जीरो हटाना है तो एक नंबर के बाद डेसिमल लगाएंगे, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर। उसके बाद में नेक्स्ट आते हैं आई पे, तो ये हमारा क्या दे रखा है ट्वेल्व अपॉन फाइव। यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको टेन बनाना है तो हम यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर और फाइव टू ज़ा टेन। अब यहाँ पे नीचे जीरो आ रहा है तो एक नंबर के बाद डेसिमल लगा देंगे, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट फोर। उसके बाद में आते हैं नेक्स्ट वाले पे, ये हमें जे दे रखा है, ये क्या दे रखा है three three by five, mixed fraction दे रखा है, तो हम इसको पहले इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में लिखेंगे। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन में थ्री ऐड करेंगे एट्टीन आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एट्टीन अपॉन फाइव। अब यहाँ पे नीचे क्या दे रखा है फाइव दे रखा है, तो पहले हम इसको टेन बनाएंगे, तो यहाँ पे टेन बनाने के लिए क्या करेंगे टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा और ऊपर क्या हो जाएगा एट्टीन टू ज़ा थर्टी सिक्स अपॉन टेन। अब यहाँ पे हम एक जीरो हटाएंगे तो ऊपर हम एक नंबर के बाद डेसिमल लगा देंगे, ये हो जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स। उसके बाद में आता है नेक्स्ट के वाला, यहाँ पे भी ये मिक्स्ड फ्रैक्शन दे रखा है फोर वन बाई टू। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको भी पहले इम्प्रॉपर फ्रैक्शन लिखेंगे, टू फोर ज़ा एट, एट में वन ऐड करेंगे नाइन, तो ये हो जाएगा नाइन बाई टू। अब यहाँ पे भी नीचे टू दे रखा है तो हम इसको टेन बनाएंगे, तो यहाँ पे हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ऊपर भी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा नीचे टेन, ऊपर हो जाएगा नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव। अब यहाँ पे नीचे जीरो है तो एक नंबर के बाद हम डेसिमल लगा देंगे, तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।